वेलकम स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब। हमारा जो चैप्टर चल रही है पी ब्लॉक के तत्व, और हम लोग पढ़ रहे हैं समूह 18 के तत्व, समूह 18 के तत्व है ना। और आज का जो टॉपिक है वो है उत्कृष्ट गैस की यौगिक। इसके जस्ट पीछे भी यही टॉपिक था, उत्कृष्ट गैस की यौगिक, जिसमें मैंने आपको बताया था जीनान के फ्लोराइड। और आज के जो टॉपिक है उसमें बताऊंगा मैं जीनान के आक्साइड, है ना, और जीनान के आक्सीफ्लोराइड। पहले में पढ़े थे हम लोग जीनान के फ्लोराइड बस पढ़े थे ना। आज का पॉइंट रहेगा जीनान के आक्साइड और साथ ही साथ रहेगा जीनान के आक्सीफ्लोराइड, है ना। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं जीनान के आक्साइड में, है ना। तो जीनान के जो आक्साइड है उसके लिए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है। तो सबसे पहले जीनान का ऑक्साइड XeO3, उसके बाद पढ़ेंगे XeO4। तो सबसे पहले मैं बताना चाहता हूँ कि जीनान के जो ऑक्साइड है उस ऑक्साइड को हम लोग कैसे प्राप्त करते हैं, ठीक है। चलिए, तो पहले आप ये समझिए कि जीनान के ऑक्साइड वो कैसे बनता है, है ना। तो इसके लिए एकदम सिंपल सी बात है कि जीनान का ऑक्साइड हमारा क्या है, XeO3 है, जीनान का ऑक्साइड है, जीनान ट्राई ऑक्साइड, है ना। ये किससे प्राप्त होता है, कैसे बनता है, उसके बाद ही इसका हम लोग संरचना पढ़ पाएंगे, ठीक है। तो जीनान का ऑक्साइड जैसे कि XeO3 को, है ना, XeF6, ये XeF6 कौन है, इसके जस्ट पीछे हमने वीडियो पढ़ी है, वीडियो क्लियर करी है, जिसको हम लोग बोलते हैं जीनान के फ्लोराइड। और इसके जस्ट बाद पढ़ने वाला है जीनान के ऑक्सीफ्लोराइड, लेकिन ये फ्लोराइड को मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया। तो ये जीनान के फ्लोराइड है, xenon hexa fluoride, xenon tetrafluoride, clear है। तो जीनान के ऑक्साइड को जीनान के फ्लोराइड जैसे कि X E F three, sorry F six तथा XeF4 के जल अपघटन के फलस्वरूप बनाया जाता है। मतलब सीधी बात यह है कि जो जीनान के ऑक्साइड है वो जीनान के फ्लोराइड से ही बनता है, जब उसका क्या किया जाता है, जल अपघटन कराया जाता है। तो सीधी बात देखिए, तो सबसे पहले हम लोग हमारे पास है XeF6, okay, ये हमारे पास, इसका हम लोग करवा देते हैं जल अपघटन H2O, है ना, पानी की मात्रा बढ़ाएंगे थोड़ा से, है ना। तो XeF6 है, तो ये जीनान क्या है, ये ऑक्सीजन के साथ क्रिया करेगा और ये किसके साथ क्रिया करेगा, ये देखिए ये माइनस आयन बनाएगा तो प्लस आयन के साथ क्रिया करेगा। एक्चुअली में हाइड्रोजन है वो प्लस है, हाइड्रोजन जल में क्या होता है अपने पास, H प्लस होता है ना, H प्लस आयन निकलता है, ठीक है, और H प्लस और क्या निकलता है, OH निकलता है, यह तो आपको पता है, है कि नहीं, जल में, है ना। अब यहाँ पर क्या होता है, ये जीनान है, एक्चुअली में जीनान को आप कैसे समझते हो, ये अक्रिय गैस है, किसी के साथ बॉन्ड नहीं बनाता है, लेकिन यहाँ पर उत्तेजित अवस्था इसलिए कि यहाँ पर बॉन्ड बनाएगा ये ऑक्सीजन के साथ और ये फ्लोरीन के साथ, तो ये क्या बनाएगा, ये ये जीनान अपना क्या बनाएगा, ऑक्साइड बनाएगा, क्या बनाएगा, ऑक्साइड, और ये क्या बनाएगा, HF, क्लियर है। तो ये बना दिया आपका जीनान का ऑक्साइड। अब यहाँ पर अणु परमाणु क्लियर कर लीजिएगा, ठीक है। हाइड्रोजन कैसे दो है, इधर क्या है, एक है। अच्छा फ्लोरीन को पहले कर दे, फ्लोरीन छः है क्या, तो इधर मैं छः कर देता हूँ फ्लोरीन, इधर मत करना, ठीक है, आप जानते हो बच्चे नहीं हो, है ना। तो यहाँ पर क्या हो गया, छः हाइड्रोजन भी बढ़ गया, तो हाइड्रोजन को तीन दूने छः, ऑक्सीजन कितना है तीन, ऑक्सीजन इधर भी तीन, क्लियर हो गया ये, ठीक है। तो इस तरह से ये बन गया आपका जीनान के आक्साइड, ठीक है। और इससे बनाएंगे तो थोड़ा दिक्कत होती है, बहुत ही लंबा प्रोसेस जाता है और टाइम लगता है, लेकिन इसका मैं ये बना देता हूँ थोड़ा सा जल्दी से, लेकिन इसका मैं समीकरण संतुलित करके नहीं दिखाऊंगा, ठीक है। एक्स ई एफ फोर है, इसका हम लोग जल अपघटन कराते हैं ना, ठीक है, लेकिन पानी का अधिक कम कराना पड़ता है, पानी के लगभग लगभग ग्यारह बारह अणु लेना पड़ता है, ठीक है, मतलब मोल कह सकते हैं। तो ये क्या आता है, जीनान ऑक्साइड बनाता है, ठीक है। इसका प्रक्रिया एकदम अजीब टाइप से, जीनान ऑक्साइड प्राप्त होगा, साथ ही साथ क्या होगा, एच भी प्राप्त होगा, साथ ही साथ आपका जीनान अकेला भी निकलेगा और साथ ही साथ ऑक्सीजन के भी अणु मॉलिक्यूल्स क्या हो जाएंगे, बाहर हो जाएंगे, ठीक है। तो ये वाला लिख लीजिएगा, सिंपल सी है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। इसमें ले तो मैं थोड़ा बताता हूँ, बारह मोल लेते हैं यहाँ से, ठीक है, और बारह दूनी चौबीस हाइड्रोजन होता है, तो यहाँ पर चौबीस हाइड्रोजन लेते हैं, तो चौबीस फ्लोरीन भी हो जाता है। तो फ्लोरीन को चौबीस करने के लिए छः यहाँ पर पढ़ना पड़ता है, छः चौक चौबीस हो गया इधर, ठीक है। ऑक्सीजन के भी लगभग लगभग कितने, तीन या दो, हाँ तीन निकल जाएंगे, ठीक है। ऑक्सीजन को गिन लेना, गिन लेना अपने हिसाब से। जीनान है, जीनान कितना हो गया अपने पास, छः इधर हो गया, तो जीनान इधर कितना है, एक दो, दो ही जीनान है, है ना। तो एक जगह ऑक्सीजन की संख्या तो बढ़ेगी ऐसी भी, तो इसको बढ़ाते हैं चार जीनान, चार और इधर दो जीनान, ठीक है। तो ये हो गया अपने पास, ऑक्सीजन की संख्या बढ़ेगी तो अभी नहीं बढ़ाते हैं, चलो इसमें दो कर देते हैं, ठीक है। दो जीनान नहीं, दो जीनान इधर, चार जीनान इधर, ठीक है। इस वाले बढ़ाने, क्योंकि इसमें दिक्कत नहीं होगी कम ज़्यादा करने के लिए, ठीक है। तो गिनो अभी छः जीनान इधर हो गया, तो जीनान दो इधर, चार, चार दो छः हो गया, ठीक है। फ्लोरीन कितना है, छः चौक चौबीस, फ्लोरीन कितना है चौबीस, ओके। हाइड्रोजन है बारह दूने चौबीस, हाइड्रोजन बारह दूने चौबीस कितना है, इधर चौबीस ही है, ठीक है। ऑक्सीजन है बारह, तो ऑक्सीजन क्या है तीन दूने छः, तीन दूने कितना हो गया छः, और तीन दूने छः, छः छः बारह, कंप्लीट, ठीक है। इस तरह से ये कंप्लीट करना, ठीक है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं ज़्यादा है ना। यहाँ से आपको क्लियर हो गया कि जीनान के आक्साइड कैसे प्राप्त करते हैं। अब हम लोग चलते हैं जीनान के आक्साइड के संरचना में, उसमें कौन सा संकरण पाया जाता है, कौन सा लोन पेयर, कौन सा बॉन्ड पेयर पाया जाता है, उसको समझते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हैं एक्स ई ओ थ्री में चलते हैं ना। तो जीनान का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यहाँ पर मैंने निकाल के रखी है, है ना। तो फाइव एस स्क्वायर और फाइव पी सिक्स, मतलब इसके जो अंतिम कोष है फाइव एस टू और हमारे पास है फाइव पी सिक्स, और इसका जो डी आर्बिटल है वो अपने पास क्या है, खाली है। डी आर्बिटल में पाँच डब्बा, पी में तीन डब्बा, और इसमें तो आप जानते हो, है ना। तो इलेक्ट्रॉन भरेंगे तो दो इलेक्ट्रॉन है ना, इसमें छः इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब आपको शुरू में बताया था पहले वीडियो में कि उत्तेजित अवस्था में आती है, ये आपका कौन सा अवस्था है, मूल अवस्था है। ये किसका है, जीनान का मूल अवस्था, ठीक है। और अब चलते हैं हम लोग उत्तेजित अवस्था में। प्रथम उत्तेजित अवस्था, द्वितीय उत्तेजित अवस्था, ये सब मैं बता रखी है ना पहले वीडियो में, है ना। तो एक चीज़ देखिए, जीनान, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ जीनान, ठीक है। इस जीनान के साथ कौन जुड़ा हुआ है, ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है। कितने, तीन ऑक्सीजन, ठीक है। तो एक ऑक्सीजन यहाँ, एक ऑक्सीजन यहाँ और एक ऑक्सीजन इस तरफ। ऑक्सीजन दो बॉन्ड बनाता है, ये आपको पता है पहले से ना, लेकिन अभी आप समझिए धीरे धीरे, है ना। तो सबसे पहले मैं क्लियर करता हूँ आपको कि जो जीनान है उनके पास तीन ऑक्सीजन को जोड़ने के लिए तीन अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होना जरूरी है। कितने अयुग्मित इलेक्ट्रॉन, तीन अयुग्मित इलेक्ट्रॉन। अब उनसे अधिक होगा तो पाई बॉन्ड फॉर्मेशन होगी, ठीक है। तो कैसे होगा उसको समझना है ध्यान से। तो सबसे पहले देखिए हमारे पास ये, अ, F sorry X E O three है हमारे पास, ठीक है। तो प्रथम उत्तेजित अवस्था में आएगा तो यहाँ का इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है, यहाँ का इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, है ना। यहाँ द्वितीय में, द्वितीय उत्तेजित अवस्था में यहाँ का इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हो जाएगा और तृतीय, तृतीय उत्तेजित अवस्था में यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, ये आपको पता है, है ना। मतलब, मतलब ये एस पी में क्या हो जाएगा, दो इलेक्ट्रॉन और इसके पास एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन, ठीक है, और एक, दो और ये तीन। चौथा और पांचवा इधर मैं बनाता हूँ लेकिन वो खाली रहता है तो नहीं बनाऊंगा, ठीक है। पांच डब्बा होता है डी आर्बिटल में तो तीन ही बनाता हूँ, ठीक है। चार डब्बा, एक डब्बा छुप गया, आपको नहीं दिख रहा होगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर देखिए कि इनमें कौन बॉन्ड बनाता है और कौन से संकरण का फॉर्मेशन होता है। X E O three, X E O three, है ना। तो सबसे पहले देखिए ऑक्सीजन का निकालता हूँ मैं। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक कितना है, आठ है, तो one S two, two S two और टू पी फोर, मतलब इसके बाह्यतम कोश कौन कौन है, टू एस में दो इलेक्ट्रॉन, टू पी में कितने इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन, एक दो तीन और ये चार, मतलब ये दो बॉन्ड बना सकता है। ऑक्सीजन क्या बना सकता है, दो बॉन्ड, ठीक है। अब एक ऑक्सीजन, दो ऑक्सीजन, तीन ऑक्सीजन है हमारे पास ना, तो तीन ऑक्सीजन का वैसी सिचुएशन रहेगा सेम, ये दो और यहाँ पर दो बॉन्ड, इस वाले ऑक्सीजन का तीन ऑक्सीजन है ना हमारे पास ये, ठीक है। ये तो आपको क्लियर करना है। अब हम लोग बात करते हैं कैसे कैसे होगा उसको सिचुएशन को, है ना। तो सबसे पहले ये वाला जो बॉन्ड दिख रहा है, ये सॉरी ये वाला जो इलेक्ट्रॉन दिख रहा है, उसके साथ पहला नंबर का ऑक्सीजन है, एक बॉन्ड बनाएगा, एकदम सिंपल तरीका समझिएगा, ठीक है, है ना। दूसरा नंबर का ऑक्सीजन है वो एक बॉन्ड बनाएगा, है ना। हमारे पास जो संकरण प्राप्त होगी, है ना, उसको तो आप पहले भी जान सकते हो लोन पेयर बॉन्ड पेयर पर, लेकिन यहाँ पर आपको समझ आएगा, ठीक है। अब तीसरा जो यहाँ पर खर्च होगा ये इसके साथ, तो एक दो तीन, तीन बॉन्ड यहाँ से बन गया, एक दो तीन, ये वाला को डेड डैश करके बना देना चलेगा, है ना। तो ये ऑक्सीजन के साथ बना हुआ एक दो तीन, तीन बॉन्ड है, ये आपका सिग्मा बॉन्ड है, सिग्मा बॉन्ड है, सिग्मा बॉन्ड है, है ना। अब देखिए आगे, अब हमारे पास इस ऑक्सीजन के पास वन टू थ्री, तीन ऑक्सीजन है हमारे पास, है ना। तो तीनों ऑक्सीजन के साथ यहाँ पर तो क्रिया हो गई। अब तीन ऑक्सीजन और है हमारे पास, है ना। तो इस सिचुएशन में ये पहला ऑक्सीजन का जो इलेक्ट्रॉन है वो इनके साथ जुड़ेगा, तो पहला में अगर pi bond sorry sigma bond बन गया तो दूसरा बनाएगा आपका पाई बॉन्ड, है ना। ये इनके साथ अटैच होगा तो फिर बनाएगा पाई बॉन्ड, और ये इनके साथ अटैच होगा तो फिर बनाएगा क्या, पाई बॉन्ड। अब आप बताओ पाई बॉन्ड की संख्या तीन, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ पहले संकरण। तो संकरण में एक चीज़ आप अच्छा से पता है कि केवल संकरण सिग्मा बॉन्ड को ही गिनते हैं, है ना। तो यहाँ देखो, यहाँ एक एस ऑर्बिटल है, एक पी है, एक और पी है और एक और पी है, मतलब तीन पी भाग लिए हैं और एक एस भाग लिया है। मतलब अच्छा आप सोचोगे कि डी भाग लिया है, हाँ डी भाग लिया है, लेकिन वहाँ पर वो जो बॉन्ड का फॉर्मेशन हुआ है वो क्या है, आपका पाई बॉन्ड हुआ है, और आप संकरण में पाई बॉन्ड को नहीं गिनते हैं, है ना। तो ये होगा आपका एक एस और कितना तीन पी, तो एस पी थ्री संकरण है इसमें एक्स ई ओ थ्री में, है ना। और दूसरा पॉइंट में चलते हैं हम इसका लोन पेयर और bond bonding pair. Lone pair मतलब अपने पास एक अंक इलेक्ट्रॉन युग्मा और ये बॉन्डिंग मतलब युग्मित, ठीक है, इलेक्ट्रॉन युग्मा। अब अब यहाँ पर बॉन्ड पेयर मतलब कितने बॉन्ड बना है, तो एक दो तीन, तीन हमारे पास बॉन्ड है, तीन हमारे पास क्या है, बॉन्ड है, है ना। तो और एक चीज़ और बताता हूँ, थोड़ा समझिएगा, है ना, कि यहाँ पर एक ऑक्सीजन के साथ ये सिग्मा बना, ये पाई बॉन्ड बना, ये सिग्मा बना, ये पाई बना, ये सिग्मा, ये पाई बना, ठीक है। अब जीनान के बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन है भाई, यहाँ पर देखो छः और दो कितना हो गया आठ, एस पी में छः और एस फोर फाइव एस में टू, तो छः दो कितना हो गया आठ, तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः बॉन्ड तो क्लियर हो गया अपने पास, छः बॉन्ड तो क्लियर हो गया। तो अब दो इलेक्ट्रॉन और बचा, तो दो हमारे पास कौन से इलेक्ट्रॉन बचे यहाँ पर ऊपर में लिख देते हैं हम लोग, इसको हम लोग बोलेंगे एकांक इलेक्ट्रॉन युग्म, है ना। अब हर जगह कुछ अलग अलग सिचुएशन आती है, कई जने क्या बॉन्डिंग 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 पेयर को कैसे गिनते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः अपने पास है आबंधी इलेक्ट्रॉन युग्म, ठीक है, और एक लोन पेयर ऐसे गिन देते हैं। लेकिन क्या करता हूँ मैं, संकरण के आधार पर गिन रहा हूँ। संकरण के आधार पर हम लोग बोलेंगे तो भाई एस पी थ्री संकरण है, एस पी थ्री संकरण है, जिसमें से एक दो तीन, तीन हमारे पास कौन सा बॉन्ड है, सिग्मा बॉन्ड है। तो तीन सिग्मा बॉन्ड होने के कारण, ठीक है, तीन सिग्मा बॉन्ड होने के कारण ना, सिग्मा बॉन्ड हमारे पास तीन है, तो तीन सिग्मा बॉन्ड, सिग्मा बॉन्ड होने के कारण मैं यहाँ पर एक दो तीन, इसका बॉन्डिंग पेयर का संख्या कितना है, तीन है। समझ आया? मैं ना संकरण के आधार पर बता रहा हूँ, लेकिन एक्चुअली वही संकरण के आधार पर हम लोग जो पढ़ते हैं वही सही होता है, ठीक है। अब लोन पेयर देखते हैं, लोन पेयर क्या है, ये हमारे पास एक लोन पेयर है बस, और क्या है, तो कुल मिलाकर तीन और कितना हो गया, चार, चार हो गया। तो चार में क्या बनता है, एस पी थ्री बनता है, एक एस और तीन क्या है आपके पास पी, ठीक है। अगर मैं इसको छः गिनता हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः, छः बॉन्ड पेयर गिनता हूँ और छः एक सात, तो एस पी थ्री डी टू हो जाता ना, लेकिन हमारा तो एस पी थ्री है, तो इससे बेटर यही है कि आप क्या करोगे, इसमें दोनों बॉन्ड को ना गिने, क्योंकि एक पाई बॉन्ड है यार, एक पाई बॉन्ड है, एक सिग्मा बॉन्ड है, तो सिग्मा बॉन्ड को ही गिनेंगे हम लोग, ठीक है। तो इसमें बॉन्ड पेयर कितना है अपने पास है तीन, और बॉन्ड, बॉन्ड पेयर तीन है, लेकिन आप लोग क्या सोचोगे, एक दो तीन चार पाँच छः, छः बॉन्ड पेयर है, ठीक है, ओके, लेकिन यहाँ पर सिग्मा सिग्मा को गिना जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका बॉन्ड पेयर कितना है तीन, लोन पेयर कितना है एक है, ठीक है। तो पहला नंबर का पॉइंट आ गया संरचना, लोन पेयर बॉन्ड पेयर आ गया। तीसरा आएगा आपका ज्यामिति, इसकी जो ज्यामिति कैसी होती है, ज्यामिति कैसी होती है। तो एक चीज़ आप देखते हो, सीधी बात है कि जो एस पी थ्री संकरण होता है वो चतुष्फलकी होता है, ठीक है, चतुष्फलकी, चार फलक होते हैं। देखिए इधर इधर जाता, इधर ऐसा बनता ना जी, ऐसे एक दो तीन चार ऐसा बनता, चतुष्फलकी है, है ना, ऐसा जी, एक फलक इधर, एक फलक इधर, एक फलक इधर, एक फलक पीछे की ओर, चार फलक बनता, ठीक है, मतलब कह सकते हैं चार फलक। अब यहाँ पर अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है हमारे पास, सॉरी एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म है हमारे पास, तो ये कैसे बनता है, इनकी जो संरचना है वो कैसे बनता है, देखिए ध्यान से समझिएगा, है ना। आ, ये, ये वाला ओ यहाँ से मिलाएंगे, है ना, और यहाँ पर एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म में लिखेंगे। तो देखो ये ऊपर गया, ये ऊपर गया, ये ऊपर गया। मैं तीन पेन में बता देता हूँ, आप समझ जाओगे। ए-, एक पेन यहाँ नीचे, एक पेन यहाँ इस तरफ और एक पेन इस तरफ, ऐसे तीनों गया, ऐसे ऐसे खड़ा हुआ है, एक दो तीन। तो ये एक फलक इधर है, एक फलक इधर है, एक फलक है, तीन फलक ही हमारे पास, ठीक है। और संरचना देखेंगे तो पिरामिड है, ये पिरामिड की तरह नहीं दिखाई दे रहा है आपको, ऐसे ऊपर की ओर है तो पिरामिड कैसा होता है, ऐसा होता है पिरामिड, ऐसा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको समझ आ गया होगा कि ये पिरामिड है, ठीक है। ये ऐसे ऊपर की ओर, ये ऊपर की ओर, ऊपर की ओर, ये यहाँ से दिखे तो, ठीक है, ये पिरामिडी संरचना है। तो आप ज्यामिति में क्या लिखोगे, पिरामिडीय, ज्यामिति ना लिखकर ऐसे लिख सकते हो आप, वास्तविक आकृति। क्योंकि मैं अगर मैं ज्यामिति लिखता हूँ तो इसकी ज्यामिति तो चतुष्फलकी ही टाइप से लिखेंगे ना, क्यों? क्योंकि इसमें एस पी थ्री संकरण होता है। तो आप आकृति लिखिएगा वास्तविक आकृति, ठीक है, वास्तविक आकृति, संकरण, लोन पेयर बॉन्ड पेयर और वास्तविक आकृति, ये पिरामिडी होता है, ठीक है। ओके, क्यों पिरामिडी होता है मैं बता दिया, लोन पेयर के कारण। अगर ये लोन पेयर नहीं रहता, ठीक है, तो इसका संरचना क्या बनता आपका, चतुष्फलकी बनता, चार फलक वाले बनते हैं, ठीक है। ओके, अब दूसरा हम चलते हैं XeO4, ये भी सेम सिचुएशन वैसी है ना। तो पहले मैं आपको यहाँ पर मूल अवस्था लिख देता हूँ जीनान का। तो मूल अवस्था आप जानते हो, ये हो गया तीन डब्बा इधर और पाँच डब्बा इधर, ये देखो तीन दो पाँच, ये फाइव एस ऊपर में बताया मैंने, फाइव पी और फाइव डी हो गया। इसमें दो इलेक्ट्रॉन, इसमें छः इलेक्ट्रॉन, वो वाला खाली। उत्तेजित अवस्था है ना, उत्तेजित अवस्था के बारे में बात करते हैं थोड़ा से। तो आ, ऑक्सीजन है हमारे पास, क्या है ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का भी बताया था मैंने, यहाँ पर लिख देता हूँ अलग से, ठीक है। ऐसे ऑक्सीजन के लिखने की जरूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। अब इसका संरचना देखिए, तो सबसे पहले ये जीनान है अपने पास, है ना, और इसकी आकृति देखें तो हमारे पास चार ऑक्सीजन है हमारे पास। कितने ऑक्सीजन है? चार ऑक्सीजन। तो अभी ऐसे एक ऑक्सीजन बना, पहले तो ऐसे पिरामिडी संरचना बनाने की कोशिश करते हैं, ठीक है, ऐसे। लेकिन क्या होता है इसमें आकर्षण प्रतिकर्षण आप जानते हो ना, L P B P, lone pair और लोन पेयर, सबसे ज़्यादा आकर्षण लोन पेयर और सॉरी प्रतिकर्षण, लोन पेयर और बॉन्ड पेयर इसके इस इसके अपेक्षा थोड़ा सा कम, और बॉन्ड पेयर और बॉन्ड पेयर इसमें थोड़ा सा कम, सबसे ज़्यादा इसमें होता है लोन पेयर में, है ना, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एक ऑक्सीजन, दो ऑक्सीजन, तीन ऑक्सीजन और चार ऑक्सीजन, चार ऑक्सीजन है हमारे पास, ठीक है। मतलब अपने को वन टू थ्री फोर, चार, चार चार कितना, आठ, कुल मिलाकर अपने को आठ अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता पड़ेगी। चार सिग्मा बनाएगा, चार पाई बनाएगा, सीधी बात है नहीं। तो देखो ये हो गया, कितने चार ऑक्सीजन का बना दूं क्या, एक ऑक्सीजन का बनाता हूँ, आप चार समझ जाना, ठीक है। एक ऑक्सीजन का क्या हो जाएगा आपका, one S square, two S square, two P four. तो मैं टू एस को बना रहा हूँ, टू फोर को बना रहा हूँ। टू एस में कितने इलेक्ट्रॉन है, टू एस में दो इलेक्ट्रॉन, और टू पी में कितने इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन, एक दो तीन और ये चार, मतलब एक और ये दो, दो जने हैं, ठीक है। दो हमारे पास ऑक्सीजन है वो बॉन्ड बनाएगा। उसी तरह से दूसरे ऑक्सीजन का भी यही रहेगा, तीसरे ऑक्सीजन का भी यही रहेगा, और चौथे ऑक्सीजन का भी यही रहेगा। कैसे रहेगा, दो इलेक्ट्रॉन इसमें, एक इलेक्ट्रॉन और एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन इसमें, एक इलेक्ट्रॉन और एक इलेक्ट्रॉन, और चौथा भी रहेगा दो इलेक्ट्रॉन इसमें, एक इलेक्ट्रॉन और एक इलेक्ट्रॉन, ऐसा रहेगा, ठीक है, ओके। अब यहाँ पर देखिए ये पहला वाला, ये देखिए पहला का इलेक्ट्रॉन यहाँ गया, एक इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो गया यहाँ, दूसरा इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हो गया द्वितीय उत्तेजित अवस्था में, ठीक है, तीसरा इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हो गया तृतीय उत्तेजित अवस्था में। अब यहाँ पर मैं करके दिखाता हूँ, पहले एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन यहाँ से, और इधर का शिफ्ट हुआ तो एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन और तीन इलेक्ट्रॉन, ठीक, इसमें तो दो इलेक्ट्रॉन है ना, याद रखिएगा, है ना। अब यहाँ देखिए मैंने आपको बताया था आठ की आवश्यकता पड़ेगी, है ना, तो ये तीन तीन छः बस हुआ है, तो यहाँ जो इलेक्ट्रॉन है वो यहाँ शिफ्ट हो जाएगा। तो अब देखिए ध्यान से, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, कुल आठ अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, है ना। अब, अब यहाँ से बनाना शुरू करते हैं। देखिए पहला इलेक्ट्रॉन, पहला जो आ, हमारे पास पहला जो ऑक्सीजन है, ठीक है ना, पहला जो ऑक्सीजन है, तो ये सब इस ये सब संकरित कक्षक है ना, ये मत देखिएगा कि ये एस है और ये पी है, तो एस पी कैसे संकरित करेंगे करके, ठीक है। ये, ये जो संकरण बन रहा है ना, ये संकरित कक्षक है। पहले तो ये जो जीनान है वो संकरित कक्षक है, उसी संकरित कक्षक में एस भी होगा पी भी होगा, ठीक है नहीं, ओके। तो इस जगह हम लोग क्या करेंगे, समझिएगा ध्यान से, एक इलेक्ट्रॉन में खर्च करता हूँ यहाँ, ठीक है, सबसे पहले ऑक्सीजन के, ये वाला ऑक्सीजन इसके साथ, जीनान के एक इलेक्ट्रॉन के साथ, दूसरा वाला सिचुएशन इसके साथ, दो इलेक्ट्रॉन हो गया। तीसरा मैं शिफ्ट करता हूँ ये, समझ आ रहा है मैं क्या क्या कर रहा हूँ, ठीक है। और चौथा इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट करता हूँ ये, तो ये सभी कौन सा बॉन्ड रहेगा, sigma bond, sigma bond, sigma bond और सिग्मा बॉन्ड, ठीक है। अब बचा जो चारों का, ये एक बॉन्ड, ये दो बॉन्ड, ये तीन बॉन्ड, ये चार बॉन्ड, ये आपका सबका कौन सा है, पाई बॉन्ड है, मतलब एक सिग्मा और एक पाई बॉन्ड सभी के पास है, ठीक है। ये पाई बॉन्ड, ये पाई बॉन्ड, ये पाई बॉन्ड, है ना। अब, अब इस सिचुएशन में देखो आपके पास कि हमारे पास पूरा का पूरा आ, जो बॉन्ड है, आ, पाई बॉन्ड है वो चार है, वन टू थ्री फोर, ठीक है। और आ, सिग्मा बॉन्ड है वो भी चार है, मतलब लोन पेयर की संख्या कितनी हो गई, चार हो गई, ठीक है। अब सॉरी बॉन्डिंग पेयर की संख्या हो गई चार हो गई, ठीक है, क्यों, वन टू थ्री फोर, चार सिग्मा हो गया ना, ठीक है। अब लोन पेयर देखिए, पहले इसको मैं पॉइंट लिखता हूँ, संकरण, संकरण क्या क्या है, तो देखो एक दो तीन चार, चारों सिग्मा है, तो एक एस और तीन पी, तो इसमें भी क्या रहेगा आपका एस पी थ्री संकरण, कौन सा हो जाएगा, एस पी थ्री संकरण हो गया, ठीक है। अब एस पी थ्री संकरण में क्या होता है, लोन पेयर और बॉन्ड पेयर के बारे में बात करते हैं। लोन पेयर तो देखिए जीनान के बाह्यतम कोश में आठ इलेक्ट्रॉन, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ कंप्लीट हो गया, मतलब इसके पास लोन पेयर क्या हो गया, जीरो हो गया। और bond pair one two three four five six seven eight, eight निकालते हैं अब, अब अंधे इलेक्ट्रॉन, लेकिन मैंने आपको बताया था कि मैं केवल किसका one two three four sigma electron के लिए, तो लोन पेयर बॉन्ड पेयर अपने पास क्या है, बॉन्ड पेयर अपने पास कितना है, चार है, ठीक है। तो चार और शून्य कितना हो गया, चार, ठीक है। तो हमारा संकरण क्या होगा, एक एस और तीन पी, मतलब ये चार क्लियर करेक्ट है, ठीक है। तो इस तरह से हो गया दूसरा पॉइंट, ठीक है। तीसरा पॉइंट में हम लोग लिखते हैं उसकी वास्तविक आकृति, वास्तविक आकृति। तो देखिए ज्यामिति बात करूंगा तो फिर चतुष्फलकी रहेगा, चार फलक वाले जी, ठीक है, है ना, वन टू थ्री फोर, चार फलक, ठीक है। और ज्यामिति उसमें भी बताया था मैंने, ज्यामिति बताया था चतुष्फलकी, लेकिन उसमें चतुष्फलकी नहीं बताया क्योंकि उसमें क्या बताया था, लोन पेयर पाया जाता है। लोन पेयर के कारण वो क्या होता है, पिरामिडी हो जाता है, क्या हो जाता है, पिरामिडी हो जाता है। अब हमारे पास यहाँ तो कोई लोन पेयर नहीं है ना भाई, यहाँ तो कोई लोन पेयर नहीं है, तो इसीलिए इसका संरचना डायरेक्टली क्या हो जाएगा, वास्तविक आकार लिखो चाहे ज्यामिति लिखो, है ना, वो हो जाएगा चतुष्फलकीय, चतुष्फलकीय, क्योंकि एस पी थ्री में क्या होता है, चतुष्फलकीय होता है, ओके, है ना। चलिए, तो जीनान के जो ऑक्सीफ्लोराइड है उसको मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, केवल सपा केवल एक से एक दो मिनट में हो जाएगा। तो सबसे ज़्यादा जीनान के आक्सी फ्लुओराइड, अभी हम लोग क्या पढ़ रहे थे, जीनान के आक्साइड पढ़ रहे थे। ये आक्सी फ्लुओराइड मतलब फ्लोरीन भी रहेगा ऑक्सीजन भी रहेगा, उसमें केवल ऑक्सीजन बचता रहा इसके जस्ट पीछे, है ना। तो जीनान के आक्सी फ्लुओराइड जैसे कि क्या है, X E O F two, X E O F two, वो क्या था, X E O three, X E O four था, ठीक है। और इसमें ऑक्सीजन भी है, फ्लोरीन है, मतलब ये क्या अपने पास है, ऑक्सी फ्लोराइड है। तो जीनान ऑक्सी डाइफ्लोराइड कह सकते हैं, लेकिन फ्लोराइड कह सकते हैं, ठीक है ना, ओके। या जीनान ऑक्सी टेट्राफ्लोराइड, टेट्रा चार फ्लोराइड, है ना। तो जीनान के ऑक्सी फ्लोराइड जैसे कि X E O F two, X E O F four को एक्स ई एफ फोर तथा एक्स ई एफ सिक्स के आंशिक जल अपघटन से प्राप्त किया जाता है। तो उसको मैंने क्या बताया था कि जीनान के जो आक्साइड है उसको ना, जीनान के आक्साइड को एक्स ई एफ फोर और एक्स ई एफ सिक्स के पूर्ण जल अपघटन के फलस्वरूप प्राप्त किया जाता है। अगर आंशिक जल अपघटन होता है तो ऑक्सीफ्लोराइड प्राप्त होगा, याद रखिएगा। पूर्ण अपघटन होगा तो क्या हो जाएगा, आक्साइड प्राप्त होगा जीनान के, और यहाँ पर अगर आंशिक जल अपघटन हो रहा है तो जीनान के ऑक्सीफ्लोराइड प्राप्त होंगे। तो सीधी बात है, X E X F four H two O से क्रिया करवा देते हैं हम लोग, तो क्या बनेगा, ये जीनान है ऑक्सीजन के साथ क्रिया करेगा तो एफ ई ओ और मैंने बताया था यहाँ पर कि फ्लोरीन भी साथ में रहेगा, आंशिक जल अपघटन हो रहा है ना इसका, ठीक है। तो आंशिक तो एक्स ई एफ फोर में से यहाँ पर ऑक्सीजन के साथ पहले क्रिया करेगा एक्स ई ओ, ठीक है, उसके बाद इसका फ्लोरीन का दो परमाणु है वो इसके साथ अटैच हो जाएगा और X E O F two clear होगा और हमारे पास एच बचा और एक दो एफ बचा, है ना। तो यहाँ पर एच एफ के रूप में क्या हो जाएगा, ये बाहर हो जाएगा, ठीक है। तो X E O F two प्राप्त हुआ। उसी तरह अगर एफ फोर को प्राप्त करना है तो एफ फोर की संख्या कितनी हो जाएगी, एफ सिक्स इधर कर देते हैं तो X E F six H two के साथ क्रिया करवा दीजिएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपके पास हाइड्रोजन है, सॉरी जीनान है, वो ऑक्सीजन के साथ क्रिया करेगा तो एक्स ई ओ और एफ फोर यहाँ पर सिक्स है ना, तो फोर बाहर हो गया और दो कहाँ निकल जाएगा, एच एफ के साथ फ्लोरीन है वो, ठीक है। तो इस तरह से ये हो गया जीनान के ऑक्सीफ्लोराइड। अब चलते हैं संरचना में। तो सबसे पहले चलते हैं हम लोग XeOF2। तो यहाँ पर भी वही है, अगर जीनान का जो ऑक्सीकरण निकालेंगे, इसको मैंने आपको शुरू में बता रखी है, ठीक है। तो मैं केवल ना क्या लिखूँगा, हमारे पास जो जीनान का जो फाइव एस है, ठीक है, फाइव, फाइव एस स्क्वायर और फाइव पी सिक्स, इसको बस लिखूँगा, ठीक है, यहाँ से, है ना। तो आपको पता है कि फाइव एस के लिए एक डब्बा बनाते हैं और फाइव पी के लिए तीन डब्बा और फाइव डी के लिए पाँच डब्बा, ठीक है, फाइव डी। तो फाइव डी तो खाली है, आपको पता ही है, ठीक है ना। जीनान का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यहाँ पर लिख लेना पूरा, ठीक है। ये आपका है मूल अवस्था, मूल अवस्था, और मूल अवस्था में क्या होता है, यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन, यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन, छः इलेक्ट्रॉन, ठीक है। और यहाँ पर आएगा आपका उत्तेजित अवस्था, उत्तेजित अवस्था। अब उत्तेजित अवस्था में क्या होता है, देखो पहले ये देखो कि जीनान के साथ, जीनान के साथ इसके बाद हमको उसमें कितने इलेक्ट्रॉन है जानते हो ना आप लोग, छः दो आठ, आठ इलेक्ट्रॉन है, ये तो आपको पता चल गया, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, एक्स ई एफ टू की संरचना जब पढ़ते हैं तो पहले आप देखिए हमारे पास एक ऑक्सीजन है, हमारे पास क्या है, एक ऑक्सीजन, ऑक्सीजन दो बॉन्ड बनाता है, आपको क्लियर है ना, ठीक है। और एक हमारे पास क्या है, फ्लोरीन, ऊपर की ओर लिख देंगे, दूसरा फ्लोरीन नीचे की ओर लिख देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, अपने को वन टू थ्री, तीन जने को जोड़ना है अपने को, ठीक है। और देखो एक ये सिंगल बॉन्ड लेता है, ये सिंगल बॉन्ड लेता है तो एक दो, और ये डबल लेता है मतलब तीन, और ये चार, मतलब चार जने की अपने को आवश्यकता है, चार की आवश्यकता है, है ना, ठीक है, चार अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है। तो देखिए यहाँ पर होता क्या है, इसको रहने दो, इसका इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हो जाएगा तो अयुग्मित कितने हो जाएंगे, दो हो जाएंगे, यहाँ शिफ्ट हो जाएगा तो अयुग्मित कितने हो जाएंगे, चार हो जाएंगे। देखो एक दो यहाँ रहने दो, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ, और तीन, और यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हुए, दो इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हुए यहाँ पर, वन टू, ठीक। तो एक दो तीन चार, चार इलेक्ट्रॉन हमारे पास है अयुग्मित, है ना। और ऑक्सीजन का देखें, ऑक्सीजन का क्या होता है, आठ, one S square, two S square, two P six, sorry two P four, है ना। फ्लोरीन का देखें तो फ्लोरीन का कितना होता है अपने पास, नौ, one S square, two S square, two P five. तो दोनों का हम लोग निकाल लेते हैं। देखो आ, इसका क्या लिखेंगे, टू एस और टू पी का निकाल लेते हैं। टू एस में दो इलेक्ट्रॉन, पी में कितने इलेक्ट्रॉन है, चार इलेक्ट्रॉन है, वन टू थ्री फोर, ठीक है। इसका निकाल लेते हैं, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ और पी में कितने इलेक्ट्रॉन, पाँच electron, one two three four five, ठीक है। और हमारे पास दो फ्लोरीन है ना, तो एक फ्लोरीन का निकालेंगे तो ये सही सेम निकलेगा, तो वो निकलेगा ये दो इलेक्ट्रॉन यहाँ, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ। अब यहाँ पर ध्यान से समझिएगा हर चीज़ को, है ना, कौन कहाँ कौन सा बॉन्ड बना रहा है। देखिए सबसे पहले जो फ्लोरीन है वो अपने एक इलेक्ट्रॉन के साथ एक बॉन्ड बनाएगा, ये पी है ना, फाइव पी है, ठीक है, ये फाइव एस है और ये फाइव क्या है, डी है, याद रखिएगा, है ना। तो ये एक बॉन्ड बनाया यहाँ के साथ फ्लोरीन, कौन सा बॉन्ड बनाएगा, सिग्मा बॉन्ड बनाएगा। दूसरा फ्लोरीन ने बनाया इनके साथ एक बॉन्ड, कौन सा बॉन्ड, सिग्मा बॉन्ड। मेरे को सिग्मा लिखना आता ही नहीं आता है, comment में बताइए ज़रूर, है ना। अब तीसरा ऑक्सीजन है भाई, अब हमारे पास ऑक्सीजन के पास तो वन टू दो इलेक्ट्रॉन है, ये तो एक सिंगल सिंगल तो नहीं पड़ गया बेटा, है ना। अब ये क्या होगा, ये एक के साथ ऐसे जुड़ेगा, तो हाँ आप शुरू में पढ़ते आ रहे हो फटाफट कि यहाँ से जब जुड़ता है तो पाई बॉन्ड बनाता है, लेकिन ये पहला नंबर का जुड़ा है, मतलब ये क्या बनाएगा आपका, सिग्मा बॉन्ड बनाएगा, है ना, और ये वाला बनाएगा आपका पाई बॉन्ड। क्लियर हो रही है, ये बनाएगा आपका कौन सा, पाई बॉन्ड बनाएगा। अब बताइए कि पाई बॉन्ड की संख्या कितनी है, पाई बॉन्ड की संख्या केवल एक है। चलो अब संकरण चलते हैं इसके। पहला लिखता हूँ मैं संकरण, दूसरा मैं लिखता हूँ लोन पेयर और बॉन्ड पेयर, तीसरा लिखता हूँ मैं इसकी आकृति, है ना। तो देखो ये समझ आया आपको कि हमारे पास फ्लोरीन है, वो एक बॉन्ड के साथ किया किया तो एक बॉन्ड यहाँ पर बन गया, और दूसरा फ्लोरीन है दो बॉन्ड हो गया, और तीसरा ऑक्सीजन वो तीन बॉन्ड हो गया। संकरण के आधार पर देखेंगे तो हमारे पास एक एस ऑर्बिटल, एक ऑर्बिटल यूज़ हुआ है, तीन पी ऑर्बिटल यूज़ हुआ है। और अब देखिए संकरण में हम लोग पाई को नहीं चुनते तो एक को नहीं चुनेंगे, लेकिन सिग्मा को तो चुनते हैं भैया, तो एक डी यूज़ हुआ है, एक क्या हुआ है, डी। तो हमारे पास जो संकरण प्राप्त हुआ एस पी थ्री डी हो गया भैया।
अब क्या करें, समझ आया ना बात, है ना। और ये जो पाई पाई बॉन्ड यहाँ पर जोड़ देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। इस सिचुएशन में देखिए हमारे पास, है ना। अब ये तो आ गया, समझ आ गया, है ना। अब लोन पेयर और बॉन्ड पेयर के बारे में बात करते हैं। तो जीनान है उसके पास बाह्यतम कोश में छः इलेक्ट्रॉन है और दो छः दो कितना है आठ, तो एक बॉन्ड, दो बॉन्ड, तीन बॉन्ड, चार बॉन्ड क्लियर कर लिया। अब चार इलेक्ट्रॉन बचा, मतलब इसके पास लोन पेयर यहाँ दो लोन पेयर बचे हैं, ठीक है। कितने लोन पेयर बचे हैं, दो लोन पेयर बचे हैं, ठीक है। इसको ऐसे डेट डैश करके बना देना। लेकिन संरचना लोन पेयर जब भी होगा तो संरचना गलत हो जाता है, मतलब कहा जाए बदल जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। जहाँ पर लोन पेयर आएगा तो हाँ, तो लोन पेयर कितना है हमारे पास, लोन पेयर अपने पास दो है, ठीक है। लोन पेयर क्या है, दो है। बॉन्ड पेयर देखिए तो एक दो तीन, तीन सिग्मा है ना, तो मैं सिग्मा के आधार पर ही बता रहा हूँ आपको समझना कि वन टू थ्री फोर कई जगह लिख दे रहते हैं, वो उसकी क्वालिटी है ना, ठीक है। लेकिन मैं आपको संकरण के आधार पर बता रहा हूँ तो one two three, three bond pair है, ठीक है, तीन बॉन्ड पेयर है हमारे पास, क्लियर है, ओके। अब हम लोग आकृति में चलते हैं। तो आकृति आप जानते हो कि एस पी थ्री डी है, एस पी थ्री डी है वो त्रिकोणीय होता है, त्रिकोणीय द्विपिरामिडी होता है। एस पी थ्री समझना ध्यान से, कहाँ पर बनाऊँ, यहाँ पर बना देता हूँ, ये चल जाएगा क्या, हाँ, वन टू थ्री ऐसा होता है, एक ऊपर की ओर एक नीचे की ओर। यहाँ पर एक मॉलिक्यूल सॉरी एक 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 तत्व एक तत्व एक तत्व और ऊपर में एक तत्व एक तत्व, तो ये ये तीनों प्लेनर में है ना, ठीक है, प्लेन में है, ठीक है, एक ऊपर की ओर है और एक नीचे की ओर है। तो ये और ये और ये ऊपर मिलकर एक पिरामिड बनाता है, ठीक है, और इसको नीचे की ओर ये और ये और ये तीनों जन मिलकर एक पिरामिड नीचे बनाएगा। मतलब समझ आ रहा है, चलो मैं बता देता हूँ। ये देखो एक दो और ये तीन, ऐसा है। ये वाला कोना ये हो गया, ये वाला कोना ये हो गया और ये वाला कोना ये हो गया, ठीक है। अब क्या करूँगा मैं, इस वाले कोने मतलब ये वाले कोने को मैं ऊपर की ओर कर रहा हूँ, ऐसे ऊपर हो रहा है, ठीक है। ये वाला कोना को फिर ऊपर कर रहा हूँ तो ये ऐसे ऊपर हो जाएगा और ये ऊपर हो जाएगा, तो ऊपर में एक पिरामिड बनेगा ना मंदिर के टाइप सा, ठीक है। उसी तरह नीचे की ओर करेंगे तो इसके नीचे मैं, इसके नीचे मैं, इसके नीचे एक पेन को नीचे की ओर रखूँगा, दूसरे पेन को फिर नीचे की ओर रखूँगा ऐसे, तीसरे पेन को फिर नीचे, तो ती, नीचे की तरफ भी क्या बनेगा, एक पिरामिड बनेगा, तो द्विपिरामिड हो जाएगा। और द्विपिरामिड त्रिकोणीय है तो तीन कोण है ना, आपने बताया ना, ऊपर की ओर जब बनेगा तो तीन फलक दिखेंगे आपको, तो त्रिकोणीय द्विपिरामिड बनता है। अब बताओ त्रिकोणीय द्विपिरामिड बनता है, ठीक है, है ना, इसके जो ज्यामिति हो एस पी थ्री डी का, लेकिन अब आकृति बनेगा कि नहीं बनेगा भाई, देखो तो यहाँ देखो ये वाला लोन पेयर है, लोन पेयर है तो ऐसे बनता, तो ऐसे ऊपर की ओर देखते तो पिरामिड बनता, नीचे की ओर बनता पिरामिड बनता, है ना, तो त्रिकोणीय द्विपिरामिड बोलते हैं। लेकिन यहाँ पर लोन पेयर के कारण ये क्या बनता है आपका टी आकार का बनता है। तो एक्स ई एफ एफ, ये एफ और एक क्या है अपने पास है ऑक्सीजन, ठीक है, लोन पेयर ऊपर में है, एक दो तीन, तो ये टी के आकार का बनता है। इसकी आकृति क्या है, टी आकृति, ठीक है। अगर इसमें सभी तरफ ना फ्लोरीन जुड़ा रहता या कुछ भी जुड़ा रहता तो क्या बनता ये द्विपिरामिडी, त्रिकोणीय द्विपिरामिड बनता, लेकिन इसकी आकृति क्या बनेगा, टी आकृति। यही आपको अच्छे से समझना है, ठीक है। तो XeOF2 ये आपको समझ आ गया होगा मुझे लगता है ना, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग XeOF4 में, ठीक है। XeOF4 ये भी एकदम सिंपल सी है, है ना। तो सभी इसको मैं फटाफट लिख देता हूँ, आप ज़्यादा दिमाग नहीं चलाना है, ठीक है। आपको भी, मैं तो चला रहा हूँ, है ना। तो है ना, एक इसके लिए बनाएंगे, एक उत्तेजित अवस्था के लिए बनाएंगे। हाँ चलो, तो सबसे पहले लिखता हूँ मैं संकरण। मैं संकरण जानने का एक एक तरीका तो आप जानते हो यार, सीधा लोन पेयर बॉन्ड पेयर को गिन दो, संकरण निकल जाएगा। देखो वन टू थ्री, थ्री क्या है अपने पास है lone pair, sorry bond pair, और ये दो कितना है लोन पेयर है। देखो समझिएगा, एक दो तीन, तीन क्या है बॉन्ड पेयर, तीन बॉन्ड पेयर, लोन पेयर कितना है दो, तीन दो कितना हो गया पाँच। तो पाँच में क्या क्या करेंगे, एक एस तीन पी कुल मिलाकर चार हुआ, एक डी कुल मिलाकर पाँच हो गया। तो इसको देखकर भी आप जान जाओगे कौन सा, इसे मैं बताऊंगा, देखना ध्यान से ना, ठीक है। तो ये five S five P five D है ना, ये हमारे पास है। आ, और ये मूल अवस्था लिख देंगे इसको, और यहाँ पर लिखेंगे उत्तेजित अवस्था, ठीक है। तो पहले तो जीनान है, जीनान के साथ कितने फ्लोरीन जुड़ा है, चार फ्लोरीन जुड़ा हुआ है। कितने फ्लोरीन जुड़ा हुआ है, चार फ्लोरीन। चार फ्लोरीन को मैं जोड़ देता हूँ ऐसे लेफ्ट राइट में, ये फ्लोरीन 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 फ्लोरीन, एक ऊपर एक नीचे होता है, ये भी आप जानते हो, ठीक है। तो यहाँ पर वर्ग बनता है और ऊपर की ओर पिरामिड बनता है, वर्ग पिरामिड ही बनता है, ठीक है। वो अलग अलग सिचुएशन है, उसको छोड़ो अभी, ठीक है। ये जीनान और एक अपने पास है ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन मैं ऊपर की ओर जोड़ता हूँ, ठीक है। नीचे की ओर भी ऐसा एक बॉन्ड बनता, ठीक है, अगर कोई और इलेक्ट्रॉन होता तो, ठीक है। अब यहाँ पर बात करते हैं, देखिए किसकी, फ्लोरीन की। तो चार फ्लोरीन बनाऊंगा मैं, फिर आप तो समझते हो फ्लोरीन के यहाँ पर मैं बना रखी, देखो ये देखो फ्लोरीन का कितने फ्लोरीन का बनाया है मैंने, तीन फ्लोरीन का बनाया है, ठीक है, सॉरी दो फ्लोरीन का जी, एक फ्लोरीन दो फ्लोरीन, ठीक है। तो यही बना दूँ क्या एक फ्लोरीन का और, F E double bond double sorry double दो इलेक्ट्रॉन सिंगल इलेक्ट्रॉन, एक दो तीन, तीन हो गया, ठीक है। ये ये फ्लोरीन का है जी, one S square two S square two P five. तो पहले कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे में दो इलेक्ट्रॉन, सॉरी ये वन एस को नहीं भर रहे हैं, टू एस को, टू एस में कितने दो इलेक्ट्रॉन, टू पी में कितने इलेक्ट्रॉन, पाँच इलेक्ट्रॉन, टू एस में दो इलेक्ट्रॉन, टू पी में पाँच इलेक्ट्रॉन, टू एस में दो इलेक्ट्रॉन, टू पी में पाँच इलेक्ट्रॉन, ठीक, समझ आ गया। तो यहाँ पर नीचे बना रहा हूँ, मतलब केवल एक ही बनाता हूँ, ठीक है। फ्लोरीन का one s square, two s square, two p five, तो इसका बन जाएगा एस में टू एस में कितना दो इलेक्ट्रॉन और टू पी में कितना इलेक्ट्रॉन, पाँच इलेक्ट्रॉन, तो एक दो तीन चार ये पाँच, ठीक। ऑक्सीजन का बना देते हैं, ऑक्सीजन का तो बना था तभी से अब यहाँ पर बनाया था ऑक्सीजन का one s square, two s square, two p four हो गया। इसका गया टू एस से शुरू करेंगे तो टू एस में दो इलेक्ट्रॉन और टू पी में कितना इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन, ठीक। अब क्या करोगे, देखो हमारे पास एक दो तीन चार पाँच, पाँच बॉन्ड है और ये डबल बॉन्ड मतलब छः, मतलब अपने को अब छः अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता पड़ेगी। तो देखो छः कैसे बनेगा, देखिए है ना, आ, इसमें दो इलेक्ट्रॉन, इसमें दो इलेक्ट्रॉन, इसमें दो इलेक्ट्रॉन, ये तो आप पता है जब मूल अवस्था है, मूल अवस्था है, ये मूल अवस्था है, ठीक है। अब उत्तेजित अवस्था में देखो इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट कर देता हूँ तो दो इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट कर देता हूँ, यहाँ याद रखिएगा छः इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता है, छः अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता पड़ेगी, ठीक है। यहाँ शिफ्ट कर देता हूँ, यहाँ पर शिफ्ट कर, तीनों को शिफ्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो देखो एक दो तीन चार पाँच और ये छः और दो ऑर्बिटल खाली कर देते हैं, ठीक है। अब इस सिचुएशन में देखिए हर चीज़ एकदम क्लियर हो जाएगा आपको कि पहले नंबर में कौन जुड़ेगा, दूसरे में कौन जुड़ेगा, तीसरे में कौन जुड़ेगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर एक दो तीन, तीन फ्लोरीन यहाँ पर बना रखी है, एक फ्लोरीन यहाँ पर बना रखी है और एक ऑक्सीजन यहाँ पर बना रखी है, ठीक है। तो सबसे पहले फ्लोरीन के बारे में बात करते हैं। चलो, तो फ्लोरीन का पहला नंबर का जुड़ेगा इसके साथ, ये पहला फ्लोरीन क्लियर करेगा सिग्मा बॉन्ड के साथ। दूसरा नंबर का फ्लोरीन क्लियर करेगा यहाँ से ये सिग्मा बॉन्ड के साथ। तीसरा फ्लोरीन क्लियर करेगा इसके साथ ये सिग्मा बॉन्ड के साथ। फ्लोरीन कहाँ है इसमें, ये वाला है क्या। चौथा फ्लोरीन क्लियर करेगा इसके साथ सिग्मा बॉन्ड के साथ, ठीक है, क्लियर हो गया। और पांचवा नंबर में जाएगा आपका ऑक्सीजन सिग्मा बॉन्ड के साथ, ठीक है। और ये छठवां में जाएगा यही ऑक्सीजन पाई बॉन्ड के साथ। समझ आया? आया ना। तो पाई बॉन्ड एक और सिग्मा बॉन्ड तीन दो पाँच। तो मैंने बताया था संकरण में कौन बॉन्ड भाग ले भाग लेते हैं, <laughs> सॉरी बॉन्ड तो है सबके पास, लेकिन कौन से बॉन्ड को गिनते हैं, तो one two three four five, ठीक है। तो पाँच सिग्मा बॉन्ड है। तो हमारे पास यहाँ देखो ये क्या है, फाइव एस है ना, तो एक एस आर्बिटल, तीन पी आर्बिटल, और इसमें क्या सिग्मा सिग्मा गिनेंगे ना, तीन दो पाँच, तीन दो पाँच, और इधर दे देखिए एक एस, तीन पी और दो डी, बात समझ आ रही है? एक एस यहाँ पर संकरण लिख दिया मैंने, एक एस, तीन पी और दो डी, तो इसका संकरण क्या हो जाएगा, S P three D two संकरण। ये आपको समझ आ गया, रिपीट कर करके देखिए इसको, ठीक है ना। और नहीं समझ आया तो आप comment जरूर करिएगा, इसको मैं अलग से और बता दूंगा, है ना। तो इस तरह से ये हो गया। अब बात करते हैं थोड़ा सा लोन पेयर और बॉन्ड पेयर की, बॉन्ड पेयर की, बॉन्डिंग पेयर बोलते हैं इसको, ठीक है। लोन पेयर देखते हैं तो अच्छा, इसका मैं पाई बॉन्ड को भी बना दूँ क्या, पाई बॉन्ड बन गया, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः बॉन्ड यहाँ पर क्लियर हो गया। कितने बॉन्ड क्लियर हो गया, छः बॉन्ड। अब इसके पास क्या है, एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन, एक अंक इलेक्ट्रॉन युग्म बचा है, ठीक है। तो यहाँ पर लोन पेयर कितना है, लोन पेयर अपने पास एक है। बॉन्ड पेयर देखें तो एक दो तीन चार पाँच, एक, सॉरी सॉरी इसको नहीं गिनेंगे, एक दो तीन चार और ये पाँच, पाँच हमारे पास क्या है, बॉन्ड पेयर है। अगर कई जने क्या गिनते हैं, one two three four five six, one two three four five six ऐसे गिनते हैं, लेकिन हम लोग केवल सिग्मा बॉन्ड को ही गिनेंगे। तो सिग्मा बॉन्ड कितना है हमारे पास, one two three four five, तो वन टू थ्री फोर फाइव, तो लो बॉन्डिंग पेयर कितना है, पाँच है, ठीक है। और लोन पेयर कितना है हमारे पास है, एक ही है। क्लियर हो गया ये आपको अच्छी तरह से, ठीक है। अब एक चीज़ देखिए ध्यान से, अगर ये लोन पेयर के साथ अगर कोई जुड़ा हुआ रहता तो इसको ऐसे बनाते हैं संरचना को, ठीक है। यहाँ ऊपर एक, यहाँ ऊपर दो, ये ऊपर तीन, ये ऊपर चार, ठीक है। उसी तरह ये वाला नीचे में एक, ये वाला नीचे में दो, ये वाला, ये वाला नीचे में तीन, ये वाला नीचे में चार। तो ऊपर भी एक पिरामिड, नीचे भी एक पिरामिड, ऊपर भी एक पिरामिड, नीचे भी एक पिरामिड बनता, तो द्विपिरामिड ही बनता, ठीक है। द्विपिरामिड ही बनता, मतलब कहा जाए इसके पास आ, द्वि मतलब कहा जाए वर्ग भी बनता है। यहाँ पर, यहाँ पर देख रहे हैं ना, ये वर्ग बन रहा है और ऊपर में पिरामिड बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये वर्ग पिरामिड ही होता है, ठीक है। अब, अब यहाँ पर क्या है अपने पास, आ, ये देखो जीनान, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक फ्लोरीन, यहाँ पर एक फ्लोरीन, ये दूसरा फ्लोरीन, तीसरा, ये चौथा, और इधर नहीं है, है ना, केवल यहाँ पर ऑक्सीजन है डबल। देखो यहाँ से एक इधर गया, एक इधर गया, एक इधर गया, एक इधर गया, इस चारों कैसे जोड़ देते हैं, है ना, चारों जोड़ दिए तो वर्ग तो बन रहा है, लेकिन यहाँ पर जो दो पिरामिड बनता है, एक नीचे की ओर बनता है, एक ऊपर की ओर बनता है, तो केवल ये ऊपर की ओर बस बन रहा है। यहाँ पर डबल बॉन्ड के साथ ये देखो यहाँ पर मंदिर जैसा आकार बन रहा है ना यहाँ ऊपर की ओर, मतलब ये केवल बन गया है आपका वर्ग पिरामिडीय, वर्ग पिरामिड इसकी संरचना क्लियर है। तो इसकी आकृति क्या रहेगा आपका वर्ग पिरामिडीय। तो F E O O five sorry O four, ये भी क्लियर हो गया आपको। अब हम लोग लास्ट में थोड़ा एक चीज़ और क्लियर कर लेते हैं, ज़्यादा कुछ नहीं है, थोड़ी सी एकदम सिंपल सी इसका थ्योरी है।
वो है आपका X E O two F two, क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीजन की संख्या जीनान डाई डाइऑक्सो है और डाईफ्लोरो है, ठीक है, मतलब दो दो अपने पास दोनों जने हैं, ठीक है। तो इस सिचुएशन को थोड़ा समझिएगा, है ना। मैं यहाँ पर बनाता हूँ आपको, आपके लिए फाइव एस यहाँ पर बना दिया, और यहाँ बनाया फाइव पी, और यहाँ बना दिया मैंने फाइव डी, है ना। इसमें दो इलेक्ट्रॉन जीनान के लिए जी, है ना, वो सब तो आप जानते हैं इसलिए फटाफट बता रहा हूँ, है ना। उसके बाद इसमें छः इलेक्ट्रॉन, ये खाली अपना तीन दो पाँच। उत्तेजित अवस्था देखें तो पहले इस संरचना को देखिए ध्यान से, है ना। लाइन वाला आ गया, ये एक्स ई इसकी साथ जुड़ा हुआ है, इसके साथ जुड़ा हुआ है कौन, फ्लोरीन। जो ऊपर नीचे जोड़ देते हैं फ्लोरीन को, एक फ्लोरीन ऊपर एक फ्लोरीन नीचे, ठीक है। और क्या ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है, तो एक ऑक्सीजन यहाँ जोड़ देते हैं, एक ऑक्सीजन यहाँ जोड़ देते हैं, ऐसे यहाँ इस तरफ जोड़ देंगे तो भी चलेगा, ठीक है, यहाँ जोड़ देते हैं। अब और कुछ नहीं है ना, ठीक। तो एक ऑक्सीजन फ्लोरीन का बनाता हूँ मैं, ठीक है। पहले फ्लोरीन का, फ्लोरीन का हो जाएगा आपका दो इलेक्ट्रॉन यहाँ, है ना, टू एस और टू पी में पाँच इलेक्ट्रॉन होता है फ्लोरीन में, आपको पता है, एक दो तीन चार और ये पाँच। कितने फ्लोरीन, दो फ्लोरीन, तो एक फ्लोरीन का और बना देता हूँ मैं, ये दो और ये एक दो तीन चार और ये पाँच, ठीक है। और एक ऑक्सीजन का बना देता हूँ, ऑक्सीजन का कितना बनेगा, टू एस में कितना रहेगा, दो इलेक्ट्रॉन, टू पी में इसका ये निकाल के देख लेते हैं, one S square two S square two P four, चार चार आठ होता है ना, ठीक है। तो टू पी में चार इलेक्ट्रॉन, तो एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन और ये चार इलेक्ट्रॉन, मतलब दो अयुग्मित, इसमें एक एक अयुग्मित, है ना। चलो अब इसके पास कैसे बनेगा देखिए, अब मैं इसको उत्तेजित अवस्था में क्लियर करता हूँ, पाँच फाइव एस और ये हो जाएगा आपका फाइव पी और ये हो जाएगा आपका फाइव डी में एक दो चार एक पाँच डब्बा, ठीक है, फाइव डी में, है ना। तो चलो यहाँ का इलेक्ट्रॉन मैं यहाँ शिफ्ट कर देता हूँ। अच्छा एक चीज़ पहले गिन लेते हैं ना, एक दो तीन चार, चार यहाँ पर हो गया, चार अयुग्मित हो गया, और एक यहाँ पर बनेगा, एक यहाँ पर बनेगा, चार दो छः, मतलब छः हम अपने को आ, कुल अयुग्मित इलेक्ट्रॉन चाहिए। कितने चाहिए, छः चाहिए, है ना।
अब यहाँ से देखो इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हो गया, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, तीन इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हो गया, तो कैसे बनेगा, ये पहला तो ज्यों का त्यों रहेगा, ठीक है, रहने दो, पहला एक दो तीन चार और ये पाँच और ये छः, छः इलेक्ट्रॉन हो गया ना, तीनों इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हो गया ना डी ऑर्बिटल में, फाइव डी में। तो अब संकरण करवाते हैं, तो पहला हम लिखेंगे संकरण, दूसरा लिखेंगे लोन पेयर, बॉन्ड पेयर, और तीसरा लिखेंगे हम लोग आकृति। ये याद रखिएगा ऐसा बना हुआ है, है ना। चलो तो हाँ यहाँ से देखते हैं, ये फ्लोरीन का दो फ्लोरीन लिखना है और दो ऑक्सीजन बनाना है ना, एक ऑक्सीजन और बना देता हूँ यहाँ बस, ये दो दो इलेक्ट्रॉन इसमें, इसमें एक एक इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब हमारे पास जो X E sorry X O two F two है, है ना, इसके पास कितने पाई बॉन्ड है और कितने सिग्मा बॉन्ड है ये देखते जाते हैं। तो सबसे पहले मैं फ्लोरीन के बारे में बात करता हूँ। पहला नंबर का फ्लोरीन है वो जुड़ेगा इसके साथ, ठीक है, ये बनाएगा आपका सिग्मा बॉन्ड। दूसरा नंबर का फ्लोरीन जुड़ेगा इसके साथ, ये बनाएगा आपका सिग्मा बॉन्ड। इसमें देखिए एक अयुग्मित दो अयुग्मित है ना ऑक्सीजन के पास, इसके पास ऑक्सीजन के पास दो अयुग्मित हैं, तो पहला वाला अयुग्मित है वो जुड़ेगा इसके साथ और ये बनाएगा सिग्मा बॉन्ड, ठीक। दूसरे वाले का अयुग्मित जुड़ेगा इसके साथ और बनाएगा सिग्मा बॉन्ड, तो चार सिग्मा बॉन्ड हो गया हमारे पास। कितना सिग्मा हो गया, चार सिग्मा हो गया। अब देखते हैं ध्यान से ना, अब इसमें का एक बॉन्ड बनाता है इसके साथ एक पाई बॉन्ड, और ये ये वाला ऑक्सीजन बनाता है इसके साथ क्या बनाएगा, पाई बॉन्ड। तो चार सिग्मा हो गया ना, चार सिग्मा हो गया। और आप तो जानते हो कि सिग्मा बॉन्ड को ही किस में लेते हैं, संकरण में लेते हैं, तो ठीक है। तो एक एस हो गया और एक दो तीन, तीन पाई इधर है ना पी ब्लॉक में, ये पी इसका नहीं है, ये सॉरी ये सिग्मा इसका नहीं है, ये सिग्मा एस पी का है, ये सिग्मा एस पी का है, ये सिग्मा एस पी का, ठीक है। तो ये एस आर्बिटल एक हो गया और एक दो तीन, तीन पार पी आर्बिटल हो गया। और यहाँ पर देखो, यहाँ पर एक चीज़ समझिएगा, यहाँ पर दो पाई बॉन्ड बना है, कितने पॉइंट बना है, दो पाई बॉन्ड, मतलब केवल एक ही सिग्मा बना है, मतलब केवल एक ही डी आर्बिटल यूज़ किया होता है, तो एस पी थ्री डी हो जाएगा इसका संरचना, एस पी थ्री डी। और आप जानते हो कि एस पी थ्री डी क्या होता है, त्रिकोणीय द्विपिरामिडी होता है, त्रिकोणीय द्विपिरामिडी होता है, याद रखिएगा, है ना। तो इसका संरचना देखो, अगर लोन पेयर, अच्छा इसका पाई बॉन्ड भी लिख देता हूँ, लिख दिया मैंने पाई बॉन्ड, ठीक है। अब देखो जीनान के बाद हमको उसमें आठ इलेक्ट्रॉन, तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः खपत हो गया, मतलब दो और बचा, मतलब लोन पेयर एक। तो संकरण कौन सा होगा, संकरण क्या होगा आपका, S P three D, S P three D संकरण। लोन पेयर देखते हैं तो लोन पेयर हमारे पास एक है। बोन पेयर देखते हैं तो एक दो तीन चार संकरण के आधार पर, ठीक है, चार बोन पेयर है, ठीक है। आकृति देखें तो ये होना चाहिए था आपका त्रिकोणीय द्विपिरामिडी। कैसे, तो आप समझा चुका हूँ कई बार। ऐसा होता ना, एक इधर एक इधर एक इधर एक इधर, एक ऊपर की और एक नीचे और, ठीक है। तो कैसे बनता, पहले ये त्रिकोण बनता, ठीक है, उसके बाद यहाँ से एक, यहाँ से एक, यहाँ से एक, ये एक पिरामिड इधर बनता, ये एक, ये और ये, ये पिरामिड यहाँ पर बनता, तो द्वि पिरामिड बनता, त्रिकोणीय द्वि पिरामिड बनता। लेकिन यहाँ पर लोन पेयर है यार, लोन पेयर जहाँ पर आता है काम हमारा अटक जाता है। मतलब ये क्या बनेगा, त्रिकोणीय द्वि पिरामिड तो बनेगा ही बनेगा, लेकिन ये विकृत आकार बनना शुरू हो जाएगा। तो इसकी आकृति क्या लिख देंगे आप लोग, विकृत आकृति, विकृत आकृति, ठीक है। कैसे विकृत आकृति हो जाएगा कि ये बनाएगा आपके पास, यहाँ से देखो तो ये ऐसा, ये इधर से ऐसे बनाएगा, है ना। ये वाला देखे तो ये इधर से ऐसे ऊपर को देखो, यहाँ पर ये इतना सारा पिरामिड बन रहा है, दो पिरामिड बन रहा है, लोन पर तो नज़दीक आ जाएगा, तो ऐसे टाइप से नहीं बनेगा जी, ऐसे टाइप से देखो तो ये विकृत आकार है, ठीक है। तो इस तरह से ये कंप्लीट हो गया। और चैनल में नहीं आया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और कुछ दिक्कत होगी क्योंकि कई जगह आप जानते हो बॉन्ड पेयर आप अलग अलग तरीके से गिना जाता है, ठीक है। तो समझ आया तो अच्छी बात है, comment करिए, और नहीं आया तो और पूछ सकते हैं।